Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ Rice water hair toner की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे, क्योंकि ये वाली वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, इस टोनर को बनाने के लिए बहुत ही कम चीज़ों की हमें ज़रूरत है। गर्मियों में, मानसून में आप ये वाला टोनर ज़रूर यूज़ कीजिए, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। मैंने सबसे पहले तो राइस लिए हैं, घर पर आसानी से अवेलेबल होते हैं। मेथी दाना मैंने लिया है, एक मैंने Lemon लिया और मैंने Aloevera लिया है। ये सारी चीज़ें आपको ईज़िली अपने किचन में मिल जाएगी। आप चाहे तो फ्रेश Aloevera का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक कंटेनर लिया है, आपके पास कोई भी कंटेनर है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो आपको इसकी जितनी क्वांटिटी बनानी है उसके अकॉर्डिंग आप उतना पानी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी लिया है और उसमें आधा कटोरी मैंने राइस डाले हैं, आधी कटोरी मैंने चावल डाले हैं। जो भी चावल आप यूज़ करते हैं उसी को आपको इसमें डालना है। तो देखिए, अब मैंने इसमें मेथी दाना डाला है। मेथी दाना भी आपको ईज़िली पंसारी की शॉप से या किसी भी राशन की शॉप से आप इसे बाई कर सकते हैं। इसमें थोड़ी-थोड़ी कलौंजी भी ऐड है, तो कलौंजी आपको नहीं डालनी है, आप सिर्फ मेथी दाना डालिए। Aloevera आप फ्रेश Aloevera का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने एक चम्मच यहाँ पर Aloevera डाली है। तो इन सभी चीज़ों को ना आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और आपको इसे बंद कर देना है, बिल्कुल भी इसमें हवा क्रॉस नहीं होनी चाहिए। तो देखिए, इसमें Lemon मैंने कुछ इस तरह से ऐड की है। Lemon का जो छिलका है ना, हमें सिर्फ उसी को इसमें ऐड करना है। ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है हमारे बालों के लिए। मानसून में हमें हेयर फॉल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, तो अगर आप इस तरह से टोनर बनाकर यूज़ करेंगे आपके बालों से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। आपको सिर्फ इसका छिलका यूज़ करना है। तो देखिए, इसको भी आपको इसमें ऐड कर देना है। जो हमने ये टोनर बनाया है आपको इसमें ऐड कर देना और इसे अच्छी तरह से बंद कर देना है। आप चाहे तो इसे ओवरनाइट इसी तरह से छोड़ सकते हैं या फिर तीन से चार घंटों के लिए आपको इसे इसी तरह से छोड़ देना है। तो देखिए, मैंने इसे ओवरनाइट छोड़ा है। चावल जो है वो अच्छी तरह से बिल्कुल, अ, फूल गए हैं, भीगे रहे हैं पूरी रात। चावल, Lemon, Aloevera, मेथी दाना, इन सभी का असर इस पानी में बहुत ही अच्छी तरह से आ चुका है। Lemon हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। Rice water आप सबको पता है कि बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। हेयर ग्रोथ आपकी इतनी ज़्यादा, अ, प्रमोट होगी, ईचिंग की प्रॉब्लम, डैंड्रफ की प्रॉब्लम, ये सभी आपकी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएंगी। Rice water हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसके रेगुलर यूज़ से आपके बाल इतनी तेज़ी से बढ़ेंगे कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि चावल कितने फूल गए हैं। इन सभी चीज़ों का असर अब इस पानी में आ चुका है। ये पानी अब हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये जो चीज़ें हैं आप इन्हें, अ, जो चावल है इसे आप पीस कर इसका पैक भी बना सकते हैं।
तो देखिए, इसे अब मैंने एक स्प्रे बॉटल में ऐड कर लिया है। स्प्रे बॉटल में मैंने डाल दिया है। इस तरह से आपके पास कोई भी खाली स्प्रे बॉटल है, आप उसका यूज़ कर सकते हैं। अब इससे आपको अच्छी तरह अपने बालों पर, स्कैल्प पर, लेंथ पर अच्छी तरह से अप्लाई करना है। आप इसे कम से कम वन वीक के लिए या फिर फिफ्टीन डेज़ के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। जो हम मार्केट से टोनर लेते हैं, कोई भी चीज़ हम मार्केट से लेते हैं, उसमें बहुत से केमिकल उन्होंने ऐड किए होते हैं। आपने देखा है कि इसमें हमने कोई भी किसी भी तरह का केमिकल इसमें नहीं डाला है, सिर्फ नेचुरल चीज़ें हमने इसमें डाली हैं जो सारी हमारी बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। इस तरह से पूरे स्कैल्प पर आपको इसे स्प्रे करना है, लेंथ पर अच्छी तरह से स्प्रे करना है। सारे बालों पर टोनर अच्छी तरह से लग जाना चाहिए और इसके बाद आप इसे एक घंटे के लिए या ज़्यादा से ज़्यादा 45 मिनट्स के लिए आप इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए ताकि पूरे बालों पर, स्कैल्प पर इसका अच्छी तरह से असर हो। ये सारी चीज़ें हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। Rice water का रेगुलर यूज़ से आपके बाल इतनी तेज़ी से बढ़ेंगे कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। आपके बालों की लेंथ इंक्रीज़ होगी। आपके बाल, अगर आपको स्कैल्प इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है या फिर आपको इचिंग की प्रॉब्लम है, आपको डेंड्रफ की प्रॉब्लम है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, ये सभी प्रॉब्लम आपकी ठीक होंगी सिर्फ और सिर्फ इसी रेमेडी से। आपको इसी तरह से टोनर बनाना है और उसका यूज़ करना है। तो जब भी आपको हेयर वॉश करना हो ना, उसके पहले आप इस तरह से अपने बालों पर अच्छी तरह से इसकी स्प्रे कर लीजिए और 45 मिनट्स के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए। उसके बाद हेयर वॉश कीजिए। हेयर वॉश के लिए भी आपको बिल्कुल केमिकल फ्री शैम्पू का यूज़ करना चाहिए, क्योंकि आजकल शैम्पूज़ में इतने ज़्यादा केमिकल्स ऐड हैं जो हमारे बालों को उस टाइम तो बहुत अच्छा सिल्की बना देते हैं, बट वो धीरे-धीरे हमारे बालों को ख़राब करते हैं। तो देखिए, बिल्कुल तसल्ली से आपको पूरे बालों पर इसे स्प्रे करना है, ये नहीं है कि थोड़ा सा स्प्रे करके छोड़ देना है। इसके बाद आप देखिए, इस तरह से मैंने बन बना लिया है। जशन के बालों में मैंने टोनर लगाया है। आपको ये 45 मिनट्स के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद आपको हेयर वॉश करना है। तो देखिए, आफ्टर 45 मिनट्स अब मैं जशन को हेयर वॉश करवा रही हूँ। हेयर वॉश के लिए भी मैंने आयूर हर्बल शैम्पू का यूज़ किया है, जो कि बिल्कुल केमिकल फ्री शैम्पू है। कंडीशनर भी आपको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है। अगर आप इसका रेगुलर यूज़ कर लेंगे ना तो ट्रस्ट मी गाइज़, आप कोई और शैम्पू यूज़ नहीं करेंगे। आपको इसके रिज़ल्ट इतने ज़्यादा अच्छे लगेंगे। जशन के बाल बहुत ही ज़्यादा लंबे हैं, घने हैं, मजबूत हैं। इसका कारण यही है कि मैं उसके बालों की बहुत अच्छी केयर करती हूँ। नेचुरल हर्बल चीज़ें ही मैं उसके बालों में यूज़ करती हूँ। शैम्पू दो साल से मैं यही वाला यूज़ कर रही हूँ।
आप भी जशन की वीडियोस देखते हैं, आप सबको पता है कि जशन के बाल बहुत ज़्यादा सुंदर है, उसके बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। इसका कारण यही है कि मैं उसके बालों में नेचुरल हर्बल चीज़ें ही यूज़ करती हूँ, जिसकी वजह से उसके बाल इतने ज़्यादा सुंदर हैं। तो अगर आप भी अपने बालों को सुंदर, मजबूत, घना बनाना चाहते हैं तो आप इस टोनर का ज़रूर यूज़ कीजिए। मानसून में हम सबको हेयर फॉल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो आप इस टोनर का वीक में दो बार यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ आप आफ्टर वॉश जशन के बाल देख सकते हैं कि उसके बाल कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। हेयर फॉल की प्रॉब्लम उसे बिल्कुल भी नहीं है। तो अगर आपको भी मानसून में या फिर वैसे भी आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, डेंड्रफ या इचिंग की प्रॉब्लम है या बालों से रिलेटेड कोई भी आपको परेशानी है, तो आप इस टोनर का यूज़ ज़रूर कीजिए, रेगुलर यूज़ कीजिए। किसी भी चीज़ का फ़ायदा हमें तभी मिलता है अगर हम उसका रेगुलर यूज़ करते हैं। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। ओके गाइज़, अब मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.